नमस्कार, आप देख रहे हैं News Blast, आपके साथ मैं हूं श्वेता मिश्रा अवस्थी। चलिए खबरों के सफर को शुरू करते हैं। एक महिला मंत्री ने की एक आरएएस अफसर की शिकायत, मुख्यमंत्री से की मंत्री जी के कामों को इग्नोर करने की शिकायत। महिला मंत्री ने मुख्यमंत्री को फोन पर सुनाई अपनी पीड़ा। 3 से 4 दिन पुराना बताया जा रहा है ये पूरा वाकया। मुख्यमंत्री ने भी ध्यान से सुनी महिला मंत्री की पीड़ा। शिकायत के कुछ देर बाद ही मुख्यमंत्री ने लगाया आरएएस अफसर को फोन और साहब को दी मंत्री जी के निर्देशों की पालना करने की नसीहत। तो 3 से 4 दिन पुराना ये वाकया है जहां एक महिला मंत्री ने मुख्यमंत्री को फोन पर अपनी पीड़ा सुनाई। 3 से 4 दिन पुराना वाकया है जहां मुख्यमंत्री ने भी मंत्री की पीड़ा को ध्यान से सुना। शिकायत के कुछ देर बाद ही मुख्यमंत्री ने आरएएस अफसर को फोन लगाया और साहब को मंत्री जी के निर्देशों की पालना करने की नसीहत दी। यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों को लेकर सीएम गहलोत गंभीर। मुख्यमंत्री गहलोत लगातार छात्रों की पल पल की अपडेट ले रहे हैं। सीएम गहलोत ने कल शाम यूक्रेन के कीव में फोन पर बात की। यूक्रेन में भारतीय दूतावास के अधिकारियों ने राजस्थानियों से मुलाकात की है। दूतावास के डिफेंस अटैची कमोडोर संजय देशमुख ने छात्रों से बात की। उन्होंने अवगत करवाया, युद्ध के कारण परिवहन व्यवस्था बिगड़ी हुई है, इसलिए इन विद्यार्थियों को निकालने में अतिरिक्त समय लग रहा है। भारतीय दूतावास जल्द विद्यार्थियों को निकालने का प्रयास कर रहा है, इसके लिए ट्रेन के इंतजाम भी किए जा रहे हैं। मैं आशा करता हूं कि हमारे भारतीय सुरक्षित देश वापस लौट आएंगे। सीएम गहलोत ने खार्किव में फंसे अजमेर के किशोर गुरनानी से बात की। गुरनानी के वहां के हालात को लेकर सीएम ने ट्वीट कर जानकारी दी। कहा, सीमावर्ती इलाका होने के कारण वहां परिस्थितियां जटिल हैं, पर वो अपने परिवार के साथ सकुशल हैं। आशा करता हूं कि किशोर सपरिवार जल्द ही भारत सुरक्षित लौटेंगे। मुख्यमंत्री गहलोत प्रधानमंत्री मोदी, विदेश मंत्री जयशंकर को इसे लेकर पत्र भी लिख चुके हैं ताकि जल्द से जल्द सुरक्षित जो राजस्थानी वहां पर फंसे हैं उनको वापस लाया जाए, स्वदेश लाया जाए, वो अपने घर पहुंच सके। लगातार संपर्क में मुख्यमंत्री ashok gehlot भी हैं। हालांकि वहां से जो जानकारी मिली, राजस्थानियों से मुलाकात वहां के दूतावास के डिफेंस अटैची कोमोडोर संजय देशमुख ने की है। छात्रों से उन्होंने बात की और साथ ही अवगत कराया कि युद्ध के कारण परिवहन व्यवस्था यहां पर बिगड़ी हुई है और इसलिए इन विद्यार्थियों को निकालने में थोड़ा और वक्त लग रहा है, यानी अतिरिक्त समय लग रहा है। भारतीय दूतावास जल्द विद्यार्थियों को निकालने का प्रयास भी कर रहा है और इसके लिए ट्रेन के इंतजाम भी किए जा रहे हैं और मैं आशा करता हूं कि हमारे भारतीय सुरक्षित देश वापस लौट पाएंगे। सीएम गहलोत ने खार्किव में फंसे अजमेर के किशोर गुरनानी से भी बात की है। गुरनानी के वहां के हालात को लेकर सीएम ने ट्वीट कर जानकारी दी और कहा कि सीमावर्ती इलाका होने के कारण वहां परिस्थितियां जटिल हैं, पर वो अपने परिवार के साथ सकुशल हैं। आशा करता हूं कि किशोर सपरिवार जल्द ही भारत सुरक्षित लौटेंगे। मुख्यमंत्री गहलोत प्रधानमंत्री मोदी, विदेश मंत्री जयशंकर को भी इसे लेकर पत्र लिख चुके हैं।
हौसला अफजाई में जुटे मुख्यमंत्री गहलोत यूक्रेन के खार्किव में फंसे हुए छात्रों से वीडियो कॉल पर बात की है। मेडिकल छात्रा डॉक्टर श्रद्धा ने वहां की विकट परिस्थितियों के बारे में मुख्यमंत्री को बताया। गहलोत ने सभी बच्चों की हौसला अफजाई की, सकुशल अपने वतन वापसी की उम्मीद भी जताई है। इस संबंध में विदेश मंत्रालय से भी बात कर रहे हैं सीएम गहलोत। सीएम ने भारतीय दूतावास में डिफेंस अटैची कोमोडोर संदीप देशमुख से फोन पर बात की है और इन बच्चों की बेहतर देखभाल के लिए हौसला भी बढ़ाया है। देशमुख को विस्तारपूर्वक वर्तमान स्थिति से अवगत कराया है। देशमुख से निवेदन किया मुख्यमंत्री गहलोत ने कि बच्चों से निरंतर संपर्क बनाकर उनकी हिम्मत को बढ़ाते रहें। भारतीय दूतावास के कर्मचारियों को सुरक्षित रहने की शुभकामनाएं भी दी हैं। तो लगातार फोन से भी संपर्क में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत है, लगातार वहां से फीडबैक भी लिया जा रहा है और इसी को लेकर ही वहां के स्टूडेंट से भी फोन पर संपर्क कर रहे हैं। मेडिकल छात्रा डॉक्टर श्रद्धा ने वहां की विकट परिस्थितियों के बारे में सीएम को बताया। गहलोत ने सभी बच्चों की हौसला अफजाई की है, सकुशल अपने वतन वापसी की उम्मीद भी जताई है और इस संबंध में विदेश मंत्रालय से भी वो लगातार बात कर रहे हैं। सीएम ने भारतीय दूतावास में डिफेंस अटैची कोमोडोर संदीप देशमुख से फोन पर बात की, इन बच्चों की बेहतर देखभाल के लिए हौसला भी बढ़ाया है। देशमुख को विस्तार पूर्वक वर्तमान स्थिति से अवगत कराया गया। देशमुख से निवेदन किया मुख्यमंत्री गहलोत ने कि बच्चों से निरंतर संपर्क बनाकर उनकी हिम्मत को आप बढ़ाते रहें। भारतीय दूतावास के कर्मचारियों को सुरक्षित रहने की भी उन्होंने शुभकामनाएं दी। गुजरात में बोलो जय श्री कृष्णा। राहुल गांधी गुजरात में सॉफ्ट हिंदुत्व मॉडल पर सवार, गहलोत की राह पर शुमार हैं। डॉक्टर रघु शर्मा का गुजरात में जय कृष्णा मॉडल। राहुल गांधी के लिए गुजरात में सॉफ्ट हिंदुत्व का रोड मैप बना रहे हैं। द्वारिकाधीश के दर्शनों से चुनावी शंखनाद के माने जा रहे हैं यही अर्थ। पिछले गुजरात चुनाव में अशोक गहलोत थे इंचार्ज। गहलोत का सॉफ्ट हिंदुत्व का फॉर्मूला उस समय चर्चित हुआ था। तब भी राहुल गांधी ने गुजरात के चर्चित मंदिरों की यात्रा की थी और एक बार फिर से वैसे ही शुरुआत यहां पर की जाएगी और इसलिए राहुल गांधी गुजरात में अब सॉफ्ट हिंदुत्व मॉडल पर सवार हैं, गहलोत की राह पर शुमार हैं। डॉक्टर रघु शर्मा का गुजरात में ये जय श्री कृष्णा मॉडल। राहुल गांधी के लिए गुजरात में सॉफ्ट हिंदुत्व का वो रोड मैप बना रहे हैं। द्वारिकाधीश के दर्शनों से चुनावी शंखनाद के यहाँ पर अर्थ यही माने जा रहे हैं। पिछले गुजरात चुनाव में अशोक गहलोत थे इंचार्ज। गहलोत का सॉफ्ट हिंदुत्व का फॉर्मूला उस समय काफी चर्चित भी हुआ था। तब भी राहुल गांधी ने गुजरात के चर्चित मंदिरों की यात्रा की थी। मुख्यमंत्री गहलोत के दिल्ली दौरे के मायने 10 मार्च के बाद सियासी रोडमैप पर चर्चा है। 5 राज्यों के चुनावों के बाद कांग्रेस जुट जाएगी आगामी लोकसभा चुनावों की तैयारी में। राजस्थान में हो सकता है एआईसीसी का राष्ट्रीय अधिवेशन भी। अधिवेशन में देश भर में केंद्र सरकार के खिलाफ रणनीति भी तैयार हो सकती है। हिंदी पट्टी की चुनावी गणित में गहलोत होंगे मुख्य भूमिका में। गठबंधन पॉलिटिक्स के लिए भी गहलोत रणनीति में शामिल रहेंगे। गांधी परिवार के वफादार नेताओं की टोली में शुमार रहेंगे। गहलोत हर रणनीतिक चर्चा का हिस्सा होंगे। रणनीति में सबसे प्रमुख है राजस्थान, छत्तीसगढ़ में फिर से कांग्रेस की वापसी यहां पर मानी जा रही है और ऐसे में जिस मजबूती के साथ अब ashok gehlot हैं। दिल्ली दौरे के उनके मायने भी निकाले जा रहे हैं। 10 मार्च के बाद सियासी रोडमैप पर चर्चा होगी। 10 मार्च को 5 राज्यों के चुनाव के परिणाम आ जाएंगे और 5 राज्यों के चुनावों के बाद कांग्रेस आगामी लोकसभा चुनावों की तैयारी में जुट जाएगी। राजस्थान में हो सकता है एआईसीसी का राष्ट्रीय अधिवेशन भी। अधिवेशन में देश भर में केंद्र सरकार के खिलाफ रणनीति भी तैयार हो सकती है। हिंदी पट्टी की चुनावी गणित में गहलोत प्रमुख भूमिका में होंगे। गठबंधन पॉलिटिक्स के लिए भी गहलोत रणनीति में शामिल रहेंगे। गांधी परिवार के वफादार नेताओं की टोली में शुमार है गहलोत, हर रणनीतिक चर्चा का हिस्सा होंगे। रणनीति में सबसे प्रमुख है राजस्थान। छत्तीसगढ़ में फिर से कांग्रेस की वापसी यहां पर संभव है। यूक्रेन में फंसे राजस्थानियों के लिए भाजपा ने शुरू की है हेल्पलाइन। प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पुनिया ने हेल्पलाइन नंबर यहां शुभारंभ किया है। यूक्रेन में फंसे राजस्थानी 08929208080 नंबर पर संपर्क कर सकेंगे। सूचना पर राजस्थानी छात्रों से संवाद कर मुहैया कराई जाएगी उन्हें सहायता। यूक्रेन में फंसे सभी लोगों तक पहुंचने की कोशिश करेगी हमारी टीम। केंद्र सरकार की ओर से भारतीयों की वापसी के लिए यहां प्रयास हो रहे हैं। ऑपरेशन गंगा के तहत विद्यार्थियों का यूक्रेन से आना शुरू हुआ है। कोरोना में वंदे भारत मिशन के तहत लाया गया था प्रवासियों को और अब इन स्टूडेंट्स को, परिवारों को जो कि यूक्रेन में फंसे हुए हैं, उन्हें लाने की पूरी कोशिश यहां पर की जा रही है। यूक्रेन में फंसे राजस्थानियों के लिए भाजपा ने भी अब शुरू की हेल्पलाइन नंबर। प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पुनिया ने हेल्पलाइन नंबर यहां का शुभारंभ किया। यूक्रेन में फंसे राजस्थानी हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और ये नंबर है 08929208080। सूचना पर राजस्थानी छात्रों से संवाद कर उन्हें सहायता मुहैया कराई जाएगी। यूक्रेन में फंसे सभी लोगों तक पहुंचने की कोशिश हमारी टीम करेगी। केंद्र सरकार की ओर से भारतीयों की वापसी के लिए प्रयास हो रहे हैं। ऑपरेशन गंगा के तहत विद्यार्थियों का यूक्रेन से आना शुरू भी हुआ है। कोरोना में वंदे भारत मिशन के तहत प्रवासियों को भारत लाया गया था। आबकारी एवं मद्य संयम नीति वर्ष 2022-23 और वर्ष 2023-24 में संशोधन। राज्य के लिए निर्धारित अनुपात को बनाए रखते हुए जिला विशेष में छूट दे सकेंगे आबकारी आयुक्त। देशी मदिरा की तेजी के प्रकार में के उठाव में भी यहां पर छूट दे सकेंगे। त्रैमासिक अवधि में मदिरा उठाव को लेकर भी संशोधन किया गया। जिन अनुज्ञाधारियों ने पहली तिमाही में अनुपातिक राशि से अधिक मदिरा उठाव किया था, अधिक उठाव राशि का द्वितीय त्रैमास की गारंटी राशि के पेटे यहां समायोजन हो सकेगा। नवीनीकरण की स्थिति में अनुज्ञाधारी द्वारा अग्रिम वार्षिक गारंटी राशि का समायोजन हो सकेगा। वर्ष 2021-22 और 2022-23 के लिए जमा कराई गई गारंटी राशि का समायोजन हो सकेगा। वर्ष 2022-23 और 23-24 की अग्रिम वार्षिक गारंटी राशि में भी समायोजन होगा। हेरिटेज मदिरा को अतिरिक्त आबकारी ड्यूटी से यहां मुक्त किया जाएगा। तो ये कोशिशें यहां पर, और जिस तरह से ये सामने आ रहा है कि जिन अनुज्ञाधारियों ने पहली तिमाही में अनुपातिक राशि से अधिक मदिरा उठाव किया, अधिक उठाव राशि का द्वितीय त्रैमास की गारंटी राशि के पेटे समायोजन हो सकेगा। इधर नवीनीकरण की स्थिति में अनुज्ञाधारी द्वारा अग्रिम वार्षिक गारंटी राशि का यहां समायोजन हो सकेगा। वर्ष 2021-22 और 22-23 के लिए जमा कराई गई गारंटी राशि का भी समायोजन हो सकेगा। वर्ष 2022-23 और 23-24 की अग्रिम वार्षिक गारंटी राशि में भी समायोजन होगा। हेरिटेज मदिरा को अतिरिक्त आबकारी ड्यूटी से मुक्त किया गया है।
आबकारी एवं मद्य संयम नीति 2022-23 और 2023-24 में संशोधन किया गया है। वर्ष 2021-22 की वार्षिक गारंटी राशि या उठाव राशि में जो भी हो अधिक, उसके अनुसार 1 करोड़ से अधिक होने पर वर्ष 2022-23 की गारंटी राशि होगी 1 करोड़ 12 लाख। 2 करोड़ से अधिक होने पर न्यूनतम वार्षिक गारंटी होगी 2 करोड़ 22 लाख। 3 करोड़ से अधिक होने पर न्यूनतम वार्षिक गारंटी होगी 3 करोड़ 30 लाख। 4 करोड़ से अधिक होने पर न्यूनतम वार्षिक गारंटी होगी 4 करोड़ 36 लाख। 5 करोड़ से अधिक होने पर न्यूनतम वार्षिक गारंटी होगी 5 करोड़ 40 लाख। First India News के खुलासे के बाद राज्य सरकार ने यह संशोधन किया है। 26 फरवरी को First India News ने बताया था कुछ जिलों में डीओ छूट के बाद की राशि पर करने जा रहे हैं रिन्यूअल, उसके बाद ये बेहद अहम फैसला, तो संशोधन किया गया है। बढ़ते आगे, राज्य कर्मचारियों को गहलोत सरकार का फिर बड़ा तोहफा। पांचवी अनुसूची के तहत वेतन कटौती में एसीपी से जुड़ी विसंगति दूर हुई है। प्रदेश के करीब 3.5 लाख कर्मचारियों को सीधे तौर पर इसका फायदा होगा। मुख्यमंत्री गहलोत की बजट घोषणा अनुसार विसंगति दूर की गई है। एसीपी के मामले में 1 जुलाई 2013 की स्थिति को बहाल किया गया। इस विसंगति के दूर होने से ग्राम सेवक, पटवारी, सहायक कर्मचारी, एलडीसी और पुलिस हेड कांस्टेबल यहां लाभान्वित होंगे। राज्य सरकार पर 1000 करोड़ का अतिरिक्त भार आएगा। पुलिस वायरलेस सेवा के हेड कांस्टेबल व एएसआई के लिए संशोधन 1 जुलाई 2013 से लागू होगा, जबकि अन्य सेवाओं में इसे 1 जनवरी 2016 से लागू किया गया। सातवें वेतनमान देने के हिसाब से किया है इस स्थिति से लागू। तो एक और राहत यहां पर कर्मचारियों के लिए है, जिस तरह से यह फैसला लिया गया है। राज्य कर्मचारियों को गहलोत सरकार का फिर से एक बड़ा तोहफा है, जहां पांचवीं अनुसूची के तहत वेतन कटौती में एसीपी से जुड़ी विसंगति दूर होगी। प्रदेश के करीब 3.5 लाख कर्मचारियों को सीधे तौर पर इसका फायदा होगा। मुख्यमंत्री गहलोत की बजट घोषणा अनुसार ये विसंगति दूर की गई है। एसीपी के मामले में 1 जुलाई 2013 की स्थिति को बहाल किया गया है और इस विसंगति के दूर होने से ग्राम सेवक, पटवारी, सहायक कर्मचारी, एलडीसी और पुलिस हेड कांस्टेबल लाभान्वित होंगे। राज्य सरकार पर 1000 करोड़ का अतिरिक्त भार आएगा। पुलिस वायरलेस सेवा के हेड कांस्टेबल व एएसआई के लिए संशोधन 1 जुलाई 2013 से लागू होगा, जबकि अन्य सेवाओं में इसे 1 जनवरी 2016 से लागू किया गया है। सातवें वेतनमान देने के हिसाब से भी इस तिथि से लागू किया गया। सड़क सुरक्षा के लिए गंभीर नहीं है प्रदेश के 2 दर्जन कलेक्टर। सड़क सुरक्षा के प्रयासों को लेकर कलेक्टर्स की गंभीरता हैरान करने वाली है। मुख्यमंत्री सुरक्षा अवार्ड के लिए परिवहन विभाग ने आवेदन मांगे थे। सड़क सुरक्षा के लिए किए गए प्रयासों समेत मांगे गए थे आवेदन। अलग अलग जिलों की परफॉर्मेंस चेक करते हुए 3 जिलों का होना है यहाँ पर चयन, लेकिन 33 में से महज 9 कलेक्टर्स ने ही भेजी है परिवहन मुख्यालय को सूचना।
5 से 6 रिमाइंडर के बाद भी बाकी कलेक्टर्स ने जरूरी नहीं समझा सूचना भेजना। आखिर सड़क सुरक्षा जैसे महत्वपूर्ण काम के लिए भी क्यों उदासीन है कलेक्टर्स, ये बेहद एक अहम सवाल है। कितने गंभीर कलेक्टर है ये नजर आता है इससे। सड़क सुरक्षा के लिए प्रदेश के 2 दर्जन कलेक्टर हैं जो कि गंभीर नहीं है। सड़क सुरक्षा के प्रयासों को लेकर कलेक्टर्स की गंभीरता हैरान करने वाली नजर आती है। मुख्यमंत्री सुरक्षा अवार्ड के लिए परिवहन विभाग ने यहाँ पर आवेदन मांगे थे। सड़क सुरक्षा के लिए किए गए प्रयासों समेत मांगे गए थे यहाँ पर आवेदन, लेकिन अलग अलग जिलों की परफॉर्मेंस चेक करते हुए 3 जिलों का यहाँ पर चयन होना है। लेकिन 33 में से महज 9 कलेक्टर्स ने ही यहाँ पर परिवहन मुख्यालय को सूचना भेजी है। 5 से 6 रिमाइंडर के बाद भी बाकी कलेक्टर्स ने जरूरी ही नहीं समझा सूचना भेजना। और आखिर सड़क सुरक्षा जैसे महत्वपूर्ण काम के लिए भी कलेक्टर्स क्यों उदासीन है, ये बेहद अहम सवाल। जैसा नाम वैसा काम, परिवहन एवं सड़क सुरक्षा विभाग का सड़क सुरक्षा के लिए बड़ा फैसला। अब जयपुर की तर्ज पर प्रदेश के 3 और मेडिकल कॉलेजों में बनेंगे स्किल लैब। अजमेर, जोधपुर और बीकानेर मेडिकल कॉलेज में ये स्किल लैब बनेंगे। यह जयपुर की तरह ही दिया जाएगा सड़क सुरक्षा का प्रशिक्षण। परिवहन आयुक्त महेंद्र सोनी ने बताया कि इसके लिए हर मेडिकल कॉलेज को परिवहन विभाग देगा 3 करोड़ 75 लाख की राशि। जयपुर के SMS अस्पताल में चल रहे स्किल लैब के सामने आए हैं अच्छे परिणाम और इसी के बाद ये फैसला लिया गया है कि इसे चुना गया है 3 शहरों को। जयपुर की तर्ज पर ही प्रदेश के 3 और मेडिकल कॉलेज हैं जिन्हें चुना गया है स्किल लैब के लिए। अजमेर, जोधपुर और बीकानेर मेडिकल कॉलेज जहां पर स्किल लैब बनाए जाएंगे। यहां जयपुर की तरह ही सड़क सुरक्षा का प्रशिक्षण दिया जाएगा। परिवहन आयुक्त महेंद्र सोनी ने बताया कि इसके लिए हर मेडिकल कॉलेज को परिवहन विभाग देगा 3 करोड़ 75 लाख की राशि। जयपुर के SMS अस्पताल में चल रहे स्किल लैब के अच्छे परिणाम सामने हैं, जिसके बाद ही ये फैसला लिया गया। प्रदेश के IT विभाग को और सक्रिय होने की दरकार। यूक्रेन में फंसे राजस्थानियों को लेकर सक्रिय होने की जरूरत है। अधिकतर प्रदेश फंसे हुए लोगों की जानकारी जुटाने के लिए बना चुके हैं पोर्टल और इन पोर्टल्स के जरिए मिल रही कई तरह की महत्वपूर्ण जानकारियां भी। प्रदेश के IT विभाग ने यूक्रेन में फंसे लोगों के लिए अभी तक नहीं बनाया है पोर्टल। आखिरकार गृह विभाग ने IT commissioner को लिखा है और ऐसे समय में यूक्रेन में फंसे राजस्थानियों की मदद के लिए ये पोर्टल बहुत जरूरी है, जरूरत बन चुकी है ये पोर्टल। प्रदेश के IT विभाग और सक्रिय होने की दरकार नजर आती है, जहां यूक्रेन में फंसे राजस्थानियों को लेकर सक्रिय होने की जरूरत है। अधिकतर प्रदेश फंसे हुए लोगों की जानकारी जुटाने के लिए पोर्टल बना चुके हैं और इन पोर्टल्स के जरिए कई तरह की महत्वपूर्ण जानकारियां मिल रही हैं। प्रदेश के IT विभाग ने यूक्रेन में फंसे लोगों के लिए अभी तक ये पोर्टल नहीं बनाया है और आखिरकार गृह विभाग ने IT commissioner को इसे लेकर पत्र भी लिखा है और ऐसे समय में यूक्रेन में फंसे राजस्थानियों की मदद के लिए ये पोर्टल बेहद जरूरी है।
यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने से जुड़ी बड़ी खबर है। केंद्र सरकार का ऑपरेशन गंगा अभियान, यूक्रेन के पड़ोसी देशों में जाएंगे भारत सरकार के 4 मंत्री। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी जाएंगे हंगरी, किरेन रिजिजू जाएंगे स्लोवाकिया, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जाएंगे रोमानिया और मोल्दोवा। वहीं केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह जाएंगे पोलैंड। तो 4 अहम मंत्री जो कि यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने से जुड़ी बड़ी खबर है, उनके बीच जाएंगे। केंद्र सरकार का ऑपरेशन गंगा अभियान है और ऑपरेशन गंगा अभियान के तहत ही यूक्रेन के पड़ोसी देशों में जाएंगे भारत सरकार के 4 मंत्री, जिनमें केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी हैं जो कि हंगरी जाएंगे, किरण रिजिजू जाएंगे स्लोवाकिया, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जाएंगे रोमानिया और मोल्दोवा, वहीं केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह जाएंगे पोलैंड। गुरुजी बनने के लिए बढ़ती ही जा रही है पेचीदगियां। रीट 21 लेवल 1 कट ऑफ में नंबर आना ही नियुक्ति का आधार नहीं है। रीट कट ऑफ में नंबर के बाद भी अभ्यर्थियों की नियुक्ति का संकट है। नियुक्ति पाने वाले कैंडिडेट के मार्क्स कट ऑफ से भी अब काफी ज्यादा होंगे। सामान्य वर्ग में महिला और पुरुष का कट ऑफ मार्क्स दिया गया है 130, लेकिन दोगुना कैंडिडेट के कारण 130 से अब 134 अंक पर ही सबसे ज्यादा कैंडिडेट्स होंगे और ऐसे में इन्हें नियुक्ति का अवसर मिलने पर मंडराते रहेंगे संकट के बादल भी। सामान्य पदों पर पहली नियुक्ति मेरिट में सबसे ज्यादा अंक लाने वाले कैंडिडेट को मिलेगी और ऐसे में अभी तय नहीं है कि नियुक्ति पाने वाले का कट ऑफ मार्क्स क्या होगा। डॉक्यूमेंट चेकिंग के दौरान डॉक्यूमेंट में कमी रही तो कैंडिडेट नियुक्ति से वंचित हो जाएगा। नियुक्ति प्रक्रिया को लेकर शिक्षा विभाग ने जिलेवार सूची भी तैयार कर ली है। जिलों से बनी सूची वापस शिक्षा निदेशालय पहुंचने पर इसे स्टेट के आधार पर तैयार किया जाएगा। जिले में जिस कैंडिडेट के मार्क्स ज्यादा होंगे उसे पोस्टिंग में प्राथमिकता मिलेगी। तो ये देखने को मिलेगा जिस तरह से संकट के बादल अभी खत्म नहीं हुए हैं नियुक्तियों को लेकर भी कि आखिर नियुक्ति कैसे होगी और कट ऑफ अब ज्यादा जाएगा, ये नजर आता है। तो गुरुजी बनने के लिए अब पेचीदगियां भी बढ़ती ही जा रही हैं। रीट कट ऑफ में नंबर के बाद भी अभ्यर्थियों की नियुक्ति का संकट ही नियुक्ति पाने वाले कैंडिडेट के मार्क्स कट ऑफ से भी अब काफी ज्यादा होंगे। सामान्य वर्ग की बात कर ले तो यहाँ पर महिला और पुरुष का कट ऑफ मार्क्स यहाँ 130 दिया गया है, लेकिन दोगुना कैंडिडेट के कारण 130 से अब 134 अंक पर ही सबसे ज्यादा कैंडिडेट्स हैं। ऐसे में इन्हें नियुक्ति का अवसर मिलने पर मंडराते रहेंगे संकट के बादल भी। सामान्य पदों पर पहली नियुक्ति मेरिट में सबसे ज्यादा अंक लाने वाले कैंडिडेट को मिलेगी और ऐसे में अभी तक ये तय नहीं है कि नियुक्ति पाने वाले का कट ऑफ मार्क्स आखिर क्या होगा। डॉक्यूमेंट चेकिंग के दौरान डॉक्यूमेंट में कमी रही तो कैंडिडेट नियुक्ति से वंचित भी हो जाएगा। नियुक्ति प्रक्रिया को लेकर शिक्षा विभाग ने जिलेवार सूची भी तैयार कर ली और जिलों से बनी सूची वापस शिक्षा निदेशालय पहुंचने पर इसे स्टेट के आधार पर तैयार किया जाएगा। जिले में जिस कैंडिडेट के मार्क्स ज्यादा होंगे उसे पोस्टिंग में प्राथमिकता मिलेगी।
सरकारी आदेश पारित, फिर भी निजी स्कूल मानता ही नहीं। बच्चों की परीक्षा को लेकर भी गंभीरता नहीं दिखा रहे हैं स्कूल। शिक्षा मंत्री ने दिए थे आदेश, ऑनलाइन परीक्षाओं का भी विकल्प दिया जाए। ऑफलाइन परीक्षा के लिए अभिभावकों से सहमति, ऑनलाइन परीक्षा के विकल्प के साथ ही उचित व्यवस्था हो। जमीनी स्तर पर लागू नहीं होने से विद्यार्थियों और अभिभावकों में अब असमंजस बना हुआ है। आदेशों की जमीनी स्तर पर पालना नहीं है। जयपुर के कई स्कूलों में अभी तक मनमानी ही की जा रही है।